चलिए हम लोग अपने सीखने की प्रक्रिया को और आगे ले जाते हैं। आज के सेशन में हम लोग कुछ नया सीखेंगे और इस नए सीखने की कड़ी में आज जिस कॉन्सेप्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे जो कि मोस्ट रिलेवेंट है रिसेंट मार्केट को लेकर, जैसा कि बैंक निफ्टी इंडेक्स में अभी बना हुआ फॉर्मेशन है, सेटअप है, उसी के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। देखिए बेसिकली जब हम लोग बैंक निफ्टी के इंडेक्स पर कुछ भी एनालिसिस करते हैं और आगे के सेशंस के लिए अपने ट्रेड प्लान करते हैं, तो हमारा मानना होता है कि रिसेंट प्राइस एक्शन के साथ चलने की अगर कोशिश की जाए तो आप सबसे बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ को फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। और इसको आ, आपने हमारे सेशंस में पिछले एक डेढ़ महीने में साथ रहते हुए देखा भी है कि हम लोगों के साथ बहुत ना के बराबर कंडीशन होती है कि कभी हम लोग गलत साबित हो जाए, जबकि हेजिंग में तो हम लोग गलत साबित होते ही नहीं। यहाँ तो मैं प्राइस एक्शन की बात कर रहा हूँ कि प्राइस एक्शन में भी ना के बराबर कंडीशन है कि कभी हम लोग गलत साबित हो जाए, क्योंकि अगर आपको पता है कि रिसेंट बायर सेलर का मूड क्या है तो गलती की संभावना फिर रह कहाँ जाती है। अगर आपको पता है कि अभी प्राइस में बैंक निफ्टी में एक हायर डिमांड और हायर सप्लाई एक ही प्राइस पर आ रही है, तो आपको पता है किसी बड़े मोमेंटम की तैयारी हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पर एक पॉइंट आता है, देखिए जब भी मैं बोलूँ कि एक बड़े मोमेंटम की तैयारी हो रही है, तो जो ट्रेडर, आप अपने माइंडसेट को एक बार समझिए कि जो ट्रेडर ये सोच रहा होगा ना कि प्राइस गिरेगा, तो उसके माइंड में पहली बार ट्रिगर की होगी कि हाँ बड़ा मोमेंटम मतलब डाउन ट्रेंड। और जो ट्रेडर सोच रहा होगा कि प्राइस चलेगा, तो उसके माइंड में पहली बार ट्रिगर की होगी कि बड़ा मोमेंटम मतलब अप ट्रेंड, है ना। मैं कहता हूं दोनों ही गलत है। जब प्राइस में कोई कंफर्मेशन नहीं है तो आप अपनी तरफ से कोई कंफर्मेशन कर रहे हैं, इसका मतलब आप गलती कर रहे हैं। हाँ, यहाँ पर हमारा क्या काम होना चाहिए, हमारा पर्पस क्या होना चाहिए, किस तरीके से हमारा आगे एक ट्रेड प्लान होना चाहिए। देखिए बाजार में हम लोग एक बात को सभी लोग मानते हैं क्या, कि प्राइस में किसी चीज पर 100% कंफर्मेशन देना मतलब पहले ही आप गलत बात कर रहे हैं, आप पहले ही गलत हो गए, आप कितना भी सही हो जाइए उसके बावजूद भी आप गलत हैं कि अगर आप कह रहे हैं कि 100% श्योरिटी है। मार्केट में कुछ भी 100% नहीं होता, ठीक है। दूसरा पॉइंट, जब कुछ भी 100% नहीं होता तो आज जो ट्रेडर्स ट्रेड कर रहे हैं इस इरा में, ये जो 2020 के बाद शुरुआत हुई ना सर, जो ट्रेडर ट्रेड कर रहे हैं वो सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट को समझते हैं, चलेगा या गिरेगा, तीसरी कड़ी उनको पता ही नहीं है, ठीक है। और जबकि ऐसे ट्रेडर्स हमेशा नहीं रहे, इसीलिए आज के समय बाजार में इजी टू अर्न है। हमारे ट्रेडर्स के लिए बाजार में पैसा कमाना इजी टू अर्न बिल्कुल टास्क है। किस वजह से है? क्योंकि आप लोग इतनी आसानी से अपना पैसा गंवा देते हैं तो हम लोगों के लिए कमाना आसान हो जाता है। सेलर वही कमाता है जो बायर गंवाता है, तो आप लोग गंवाते हैं, हम लोग सर कमा लेते हैं, यही हमारा काम।
ठीक है। तो ये इजी टू अर्न टास्क क्यों कर दिया आप लोगों ने? कर दिया क्योंकि आपको दो ही माइंडसेट पता है। और इसके पहले 2010, 11, 12, 14, 16, 17 तक जो ट्रेडर्स बाजार में थे वो बड़ा समझदारी से आते थे, क्योंकि बाजार में आसा, आ, आना आसान नहीं था। अब सिंगल डीमेट आप ओपन करते हैं, अगले दिन से ट्रेड कर पाते हैं, चार लोग आपको बताने के लिए बैठे हैं क्या ट्रेड कर सकते हैं, है ना। तो आपकी ज़्यादा गलतियाँ होती जब आपको नॉलेज नहीं है और फिर भी आप ट्रेड कर रहे हैं। जैसे अभी रिसेंट मार्केट का कंडीशन, अगर आपको कितना भी लगे कि प्राइस में हायर डायरेक्शन मोमेंटम होगा तो हमेशा 20% की संभावना व्यक्त कीजिए कि मैं गलत साबित हो सकता हूं। आपको कितना भी लगे कि प्राइस में डाउन साइड मोमेंटम होगा तो हमेशा गलत होने की संभावना व्यक्त कीजिए कि मैं 20% गलत हो सकता हूं। ये मैं कब की बात कर रहा हूं? अभी तो प्राइस ने कोई ब्रेकआउट नहीं किया। अगर बावन आठ सौ के ऊपर मोमेंटम होने लगे तब भी आप ये 20% संभावना, तब अभी तो आप 50-50% बोलने की कंडीशन में है कि 50% संभावना है चलेगा, 50% संभावना है गिरेगा, ऐसा बाजार है। लेकिन फिर भी एक ट्रेड प्लान जब हम लोग करते हैं तो हमारा एक वेटेज आ जाता है कि हमारा भार किस तरफ है, हमारी सोच किस तरफ है। जैसे एक resistance के कॉन्सेप्ट को हम लोग डिस्कस करते हैं। अच्छा, resistance की डेफिनेशन को समझिए, मैं आपको बिल्कुल बेस से resistance समझा रहा हूं। resistance को हिंदी में हम लोग कहते हैं प्रतिरोध। क्या बोलते हैं सर? प्रतिरोध। प्रतिरोध का मतलब है अवरोध, कि चलते हुए प्राइस को जहां रोक दिया जाए, प्रतिरोध, रुकावट पैदा की जा रही हो, एक मोमेंटम जो हायर साइड चल रहा है उसको रोकने की कोशिश, अवरोध। तो प्राइस को चलाता कौन है? बायर। डिमांड उठाता है ना, खरीदारी कर लेता है, तो कौन लेकर जाता है? बायर। रोकेगा कौन? चलते हुए प्राइस कब रुक जाएंगे? जब वो पूरी डिमांड का इंपैक्ट खत्म हो जाए, या फिर किसी रेंज पर किसी प्राइस पर सप्लायर सेलर सप्लाई करने लगे। तो प्रतिरोध, resistance का काम बाजार में कौन करता है सर? सेलर करता है। ठीक है, अब सेलर का आइडेंटिफिकेशन क्या है, सेलर की पहचान क्या है? तो सेलर की पहचान मैंने आपको सिर्फ एक टर्म में बता रखी है कि सेलर का बिहेवियर, व्यवहार क्या है, एग्रेसिव बिहेवियर है। सेलर कभी भी छोटी-छोटी बिकवाली करके प्राइस को नीचे नहीं ले जाएगा। सेलर जब भी बेचेगा तो वो अपने साथ एक बड़ी बिकवाली को दावत देता है और वो बड़ी बिकवाली पैनिक में आकर, डर में आकर एग्जीक्यूट करती है, शॉर्ट सेलिंग होती है और प्राइस में सडन एक बड़ी गिरावट देखने को मिलती है। आप देखेंगे दो दिन में बाजार हज़ार पॉइंट, दो हज़ार पॉइंट, तीन चार हज़ार पॉइंट एक हफ्ते में गिर जाएगा जब भी बिकवाली आएगी। तो इसीलिए मैं बोलता हूं कि ये जो प्राइस का मोमेंटम है, ये प्राइस शॉर्ट सेलिंग का मोमेंटम नहीं है। अभी बिकवाली की शुरुआत हुई नहीं, बिकवाली की शुरुआत तब होगी जब प्राइस बड़ी कैंडल्स के फॉर्मेशन करने लगे। दूसरी बात, बड़ी कैंडल्स के फॉर्मेशन जब होते हैं तो एक कैंडल के फॉर्मेशन के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा जरूर होगा। अगर तीन कॉन्जिक्यूटिव बड़ी बॉडी साइज कैंडल बन गई तो समझिए अब प्राइस में कहीं ना कहीं डाउनफॉल की शुरुआत होने जा रही है, कहीं ना कहीं अब प्राइस में अब पुल बैक आएगा, पुल बैक के बाद गिरावट। ये एक सेलर साइन है, ठीक है।
तो पहला पॉइंट हम लोगों ने समझा रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस क्या है कि एक चलते हुए प्राइस में अवरोध पैदा करना, प्रतिरोध पैदा करना, कि प्राइस में रुकावट डाल देना। रुकावट कैसे? चल रहा होगा प्राइस निचले स्तर पर खरीदारों ने खरीदारी को की होगी, उसकी वजह से चल रहा है, ठीक है। और उस चलते हुए प्राइस को आपने रिसेंटली रोक दिया, क्यों? या तो आपने यहाँ प्रॉफिट बुकिंग कर लिया नीचे वाले बायर्स ने, तो जो बायर है वो प्रॉफिट बुकिंग करेगा तो क्या करेगा? सेल करेगा। तो सेल करने से क्या होगा? सप्लाई बढ़ेगी। और उसी समय अगर सेलर्स जो जिन्होंने पहले से बाई नहीं किया, फ्रेश सेलिंग करने आ रहे हैं, वो भी शॉर्ट सेलिंग कर दे तो प्राइस में गिरावट हो जाएगी। और ये गिरावट रेजिस्टेंस बनाती है। ये गिरावट क्या करती है, दोहरा रहा हूं, आपको बड़ा आसान लग रहा होगा ये पॉइंट, इस पॉइंट से ज्यादा जरूरी बाजार में कुछ है नहीं ऑप्शन बायर के लिए, बता दे रहा हूं अभी। क्यों? ये प्राइस क्या बनाती है? ये सप्लाई जो है, यही सप्लाई के प्राइस का रेजिस्टेंस बनाती है, इसी सप्लाई के प्राइस का। इस पॉइंट पर गौर कीजिए, क्या इसी सप्लाई के प्राइस का रेजिस्टेंस बनाती है। मतलब अब अगली बार जब भी प्राइस चलकर जाएगा तो यही प्राइस इसके लिए रेजिस्टेंस है, यही प्राइस। इसके पहले प्राइस कहां से गिरा, उसके पहले कहां से गिरा, उसके पहले कहां से चलकर आया, कुछ मायने नहीं रख रहा। हमारे लिए पिछली गिरावट जहां से हुई वही अगली गिरावट की सबसे बड़ी प्रबल संभावना पैदा करता है। मैंने क्या कहा, पिछली बार जहां से बाजार गिरकर आता है अगली बार वहीं से सबसे ज्यादा गिरने की संभावना है। मतलब पिछला रेजिस्टेंस ही अगला रेजिस्टेंस होगा। जहां से अभी-अभी बाजार गिरकर आया अगर वहीं पहुंचे तो उसके गिरने की संभावना सबसे अधिक है। इसको हम कहते हैं टेक्निकल में अनटेस्टेड जोन। अनटेस्टेड जोन का मतलब क्या है बताइए, कि जहां से अभी-अभी आप गिरकर आए तो सेलर इस जगह पर फ्रेश सेलर्स बैठे हैं सर, उन्होंने अभी-अभी बिकवाली की, तो आप डायरेक्टली निचले स्तर से उस प्राइस के पास पहुंचकर डायरेक्टली उसको ब्रेक नहीं कर सकते, काट नहीं सकते। क्यों? अब यही आपके लिए सबसे जरूरी रेजिस्टेंस एरिया है। तो जो लोग रेजिस्टेंस को ट्रेड करते हैं वो ये बात समझ लें कि आप लोग इस तरीके से रेजिस्टेंस को मार्क करते हैं। मैंने देखा सर आप लोग इसी तरीके के पोजीशंस बनाते हैं। अब यहां से प्राइस ये गिरा एक बार, आपने देखा दूसरी बार रिटेस्ट हुआ तो आप यही मार्क करके बैठे। अब ये एक बार गिरा, दूसरी बार रिटेस्ट हुआ, तीसरी बार, आपके लिए अभी भी यही रेजिस्टेंस है कि एक बार प्राइस नीचे आ जाए तो फिर ये नहीं, अब ये रेजिस्टेंस वैलिडेशन गया। अभी रिसेंटली आपके लिए जो रेजिस्टेंस है समझिए कैसे, देखिए मैं आपको समझाऊं। प्राइस एक हाई लगाकर यहां से गिरावट किया, गिरावट के बाद कहां से किया, तिरपन चार सौ, तिरपन एक सौ पचास के पास से गिरावट किया। तो जब प्राइस इस रेजिस्टेंस के पास पहुंच रहा है तो सबसे प्रबल संभावना है अभी अभी जहां से गिरकर आया अगर वहीं पहुंच गए तो गिरावट की संभावना अधिक हो गई। तो प्राइस अगले दिन गैप अप करने के बाद भी अंदर क्लोज किया, डे हाई का स्टॉप लॉस डालिए, शॉर्ट कर दीजिए, ठीक है। अब शॉर्ट करने के बाद प्राइस देखिए यहां पर आया, ये स्विंग हाई लगाया, गिर पड़ा, ठीक है। अब जब दोबारा प्राइस चलकर जा रहा है तो मेरे लिए प्रीवियस रेजिस्टेंस का है जहां से अभी स्विंग हाई लगाकर आप गिरे, तो जब आप यहां पहुंच रहे हैं यहां सप्लाई का कोई भी चांस बनेगा आप यहां पर शॉर्ट सेलिंग करेंगे।
ठीक है, क्यों? पिछला रेजिस्टेंस ही, अभी इससे पहले का रेजिस्टेंस ये था, इसको टच किया तो यहाँ पे बिकवाली हुई, अभी यहाँ से गिरा है तो इसको टच हुआ तो यहाँ से बिकवाली होगी। तो पिछला रेजिस्टेंस ही अगला रेजिस्टेंस होता है, बार बार दोहरा रहा हूँ। और ये तब दिख रहा है आपको जब प्राइस का ट्रेंड हायर हाइज है। हायर हाइज के फॉर्मेशन में सेलर को ट्रेड करने का मौका मिले ऐसा कम होता है। इसके बावजूद रेजिस्टेंस थ्योरी जो मैं अभी आपको बता रहा हूं ये हर जगह वैलिड है, आप कहीं भी ट्रेड करेंगे इस कॉन्सेप्ट को आप नहीं तोड़ सकते। क्यों? पेंडिंग ऑर्डर, ब्लॉक ऑर्डर जिसको आप कहते हैं, पेंडिंग ऑर्डर्स। इंस्टीट्यूशन का साइन क्या है? अगर उन्होंने खरीदारी की है तो अपने ऑर्डर्स को वो कैंसिल नहीं करेंगे डिमांड उठने के बाद, उनके पेंडिंग ऑर्डर पड़े हुए। अगर उन्होंने कहीं पर बिकवाली की है तो बिकवाली के बाद जो पेंडिंग ऑर्डर रह गए वो एग्जीक्यूशन होगा जब प्राइस दोबारा लौट कर आएगा। अनटेस्टेड जोन सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है जब वो पहली बार टेस्ट किया जाता है, उसको हम रीटेस्ट कहते हैं। अब इस प्राइस से पहली बार प्राइस गिरा तो दोबारा अभी तक जो पेंडिंग ऑर्डर यहाँ रह गए वो तो टेस्ट किए नहीं गए। अब आप पहली बार पहुंचे तो अब ये टेस्ट हो रहा है, तो अनटेस्टेड जोन रीटेस्ट हो गया। तो टेस्ट होने में क्या हुआ, पेंडिंग ऑर्डर्स, अ, जो थे वो एग्जीक्यूट हुए, तो सप्लाई बढ़ी हुई तो प्राइस फिर गिर गया। ठीक है, यहां पर देखिए इतना बड़ा मोमेंटम, प्राइस यहां से गिरकर यहां तक आया, तो रेजिस्टेंस क्या है अभी के लिए, ये जैसे ही प्राइस यहां पहुंचा तो दोबारा उसने पुल बैक किया। ये हायर हाइज के फॉर्मेशन में इस तरीके का प्राइस एक्शन है, इतना पावरफुल रेजिस्टेंस हायर हाइज के फॉर्मेशन में, जब प्राइस का ट्रेंड पॉजिटिव है तब। सोचिए जब ट्रेंड नेगेटिव होगा तो हायर हाइज के फॉर्मेशन से लोअर लोज की फॉर्मेशन की तरफ जब प्राइस आएगा तब ये कितना एग्रेसिव होता होगा। और सेलर का तो बिहेवियर एग्रेसिव है सर, बायर का एग्रेसिव डिफेंसिव है। बायर का बिहेवियर कैसा है? डिफेंसिव है। सेलर का तो बिहेवियर एग्रेसिव है। तो जब रेजिस्टेंस के पास प्राइस आएगा, स्विंग हाई के पास कितनी तेजी से गिरावट करेगा, सोच कर देखिए। ठीक है, तो रेजिस्टेंस थ्योरी मैंने आपको समझाई कि प्राइस रेजिस्टेंस के पास जब पहली बार चलकर आएगा तो वहां से उसके गिरावट की संभावना सबसे अधिक होगी। लेकिन यहीं पर एक पॉइंट मैं आपको बताऊं, तो आ-, आपको जब मैं ये बोल रहा हूं कि कोई प्राइस जब रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा या पहली बार चलकर आएगा तो ब्रेकआउट नहीं कर पाएगा, उसके गिरने की संभावना सब, सबसे अधिक है, क्योंकि पिछला रेजिस्टेंस ही अगला रेजिस्टेंस है। पिछली बार जहां से गिरावट हुई वहीं से अगली बार गिरावट होने की सबसे अधिक संभावना, यही मैंने आपको बोला। इसका मतलब ये हो गया कि प्राइस पहली बार में कभी किसी रेजिस्टेंस एरिया को ब्रेक ही नहीं कर पाए। अगर सौ रुपए से पिछली बार प्राइस गिरा और अभी अभी दोबारा लौटकर सौ रुपया आया है तो ये ऐसा कभी संभव ही नहीं है कि प्राइस सौ रुपए को काट पाए। इसका मतलब तो यही हो गया जो मैंने आपको बताया है। नहीं, ऐसा नहीं है। प्राइस पिछले सेलर को अनटेस्टेड जोन के बावजूद भी ब्रेक कर सकता है। मैंने क्या कहा, प्राइस पिछले सेलर को अनटेस्टेड जोन होने के बावजूद ब्रेक कर सकता है कि पिछली बार जहां से गिरावट हुई या पहली बार अगर वहां पहुंच रहे हैं तो अनटेस्टेड जोन है। अनटेस्टेड जोन होने के बावजूद आप उसको ब्रेक कर सकते हैं इस सेलर को, लेकिन उसकी एक प्रक्रिया होगी। क्या प्रोसेस होगा उसका जरा समझिए। उसका प्रोसेस होगा बायर्स बिहेवियर।
बायर्स बिहेवियर का मतलब क्या है? अच्छा, ये सप्लाई अगली बार जब प्राइस यहाँ पहुंचेगा तब ट्रिगर होती है। जैसे यहाँ पर 10 लाख ऑर्डर डाले सेलर ने कि सप्लाई के 100 रुपए के भाव पर 10 लाख ऑर्डर सेल किए, ठीक है। अब उसमें से 6 लाख ऑर्डर सेल हो पाए, तब तक सामने से 3 लाख ऑर्डर पेंडिंग रह गए। 6 लाख ऑर्डर एग्जीक्यूट होने में ही 3 लाख पेंडिंग रह गए कि सामने खरीदारी नहीं थे, 100 रुपए पर 3 लाख खरीदार की शॉर्टेज पड़ गई। अब 100 रुपए पर 3 लाख खरीदार खरीदने को तैयार नहीं और सेलर अपनी पोजीशन को लेकर बैठा है, खरीद बेच रहा हूं, बेच रहा हूं, बेच रहा हूं, तो क्या होगा? भाव गिर जाएगा। क्या होगा? जब 100 रुपए पर खरीदार तैयार नहीं है लेकिन बिकवाल तैयार है, तो प्राइस में क्या होगा? 99 रुपए पर खरीदार तैयार होगा तो प्राइस गिर जाएगा। गिरने में क्या होगा? ये 3 लाख ऑर्डर तो पेंडिंग रह ही जाएँगे और बाकी के जो ऑर्डर है वो तो भी है ही है, ठीक है। तो ये 3 लाख पेंडिंग ऑर्डर रह गए 100 रुपए के भाव पर और प्राइस गिरकर अट्ठानवे सत्तानवे ऐसे आ गया। तो 3 लाख ऑर्डर जो ये पेंडिंग है इसका इंपैक्ट कब आएगा? जब आप दोबारा 100 रुपए के प्राइस को पहुंचेंगे। तो ये 3 लाख ऑर्डर एग्जीक्यूट होंगे। तो पिछली बार जो पैनिक आया था, अभी कोई बायर खरीद कर ले गया, फिर वही पैनिक लेकर आएगा सेलर। इसीलिए पिछला रेजिस्टेंस ही अगला रेजिस्टेंस बोला गया, जहाँ से पिछली गिरावट हुई वहीं से अगली गिरावट हुई, ये बोला गया, ठीक है। तो ये पिछली गिरावट से ही अगली गिरावट क्यों हो रही है? सबसे बड़ी कंडीशन है ब्लॉक ऑर्डर, पेंडिंग ऑर्डर। यहाँ ऑर्डर फ्लो नहीं है, ऑर्डर ब्लॉकेज है कि वहाँ पर इतना सेलर बैठा हुआ है कि उसको काट के बायर आगे बढ़ ही नहीं पा रहा है। लेकिन अगर बायर बढ़ना चाहे तो बढ़ सकता है। कैसे बढ़ सकता है? उतनी खरीदारी, उतनी प्लानिंग पहले से प्री प्लान वो कर ले कि सेलर को काटना है तो वो आगे निकल जाएगा। अब ये प्री प्लान कैसे होगा सर? सोचिए, एक चलते हुए प्राइस में जो रेजिस्टेंस एरिया के पास पहुँच रहा है और निचले स्तर पर खरीदार बैठे हैं, पचानवे पर खरीदार बैठा है, 100 पर तो सेलर है, कैसे प्लान कर पाइएगा? इसके लिए बायर को एक तो अमाउंट चाहिए, पैसा, दूसरा चाहिए एक टाइम, समय। पैसे के साथ टाइम भी चाहिए कि उतने समय तक आप खरीदारी कर पाए। क्या करना होगा बायर को पता है? बायर को अचानक से कोई बड़ी डिमांड नहीं क्रिएट कर देनी, ठीक है। अब आपने एक लाख चार, एक साथ चार लाख ऑर्डर लगा दिए तो 3 लाख ऑर्डर खरीदते खरीदते चले गए, 1 लाख ऑर्डर और चले गए, ये 4 लाख ऑर्डर जैसे ही पेंडिंग ऑर्डर ट्रिगर होंगे तो 102 से प्राइस लौट कर 100 रुपए के अंदर आ जाएगा। वो बायर को ब्रेकआउट दिखाकर फेक ब्रेकआउट हो जाएगा, ब्रेकआउट फेलियर। तो कोई भी प्राइस आकर डायरेक्टली अपने रेजिस्टेंस एरिया को ब्रेक करे तो समझिए इंपैक्ट ऑफ बाइंग की वजह से हुआ है। जैसे ही प्राइस का इंपैक्ट ऑफ बाइंग मतलब डिमांड का जो इंपैक्ट है वो खत्म होगा, प्राइस रुकने की कुछ ब्रेकआउट फेलियर। इसीलिए मैं बोलता हूं कोई भी प्राइस अपने रेजिस्टेंस के पास डायरेक्टली पहुंचे, ब्रेक कर दे, उस पर कभी भरोसा मत कीजिएगा वो ब्रेकआउट फेलियर की तैयारी कर रहा है, क्योंकि सेलर उस प्राइस में ब्लॉक ऑर्डर्स पकड़े जाएँगे। जैसे ही ब्लॉक ऑर्डर के एग्जीक्यूशन की शुरुआत होगी, बाइंग इंपैक्ट खत्म होगा, प्राइस लौटेगा और बहुत तेजी से लौटेगा, क्योंकि बायर इस रेंज को खरीद कर बैठा है, यहाँ तो उसकी खरीदारी की कोई तैयारी नहीं है।
आपको सिर्फ फेक ब्रेकआउट में फंसा दिए गए। कहाँ हुआ ऐसे? यहाँ पर हुआ। प्राइस में क्या हुआ? नीचे गिरावट हो रही थी, अभी अभी तिरपन हज़ार एक सौ बीस से प्राइस गिरकर कहाँ तक आया? बावन हज़ार सौ तक आया। अब बावन हज़ार सौ से प्राइस चलकर गया और आपने डायरेक्टली गैप अप करके पहुंचा दिया तिरपन हज़ार सौ पर। ये तो पेंडिंग ऑर्डर का जोन है, ठीक है। अब आप यहां तो अच्छे से खरीदारी कर लेते, अगले सेशन में आप गैप अप करके ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो सेलर के ब्लॉक ऑर्डर का पावर यही है कि वो दोबारा प्राइस को खींचकर अपनी रेंज में ले आए, और इस रेंज में लाने के बाद आप स्विंग हाई का स्टॉप लॉस डालिए। क्यों? खरीदार यहां बैठे, यहां तो उन्होंने कोई अच्छी खरीदारी की नहीं। जब आपने sale near by seller price पर कोई अच्छी खरीदारी नहीं की तो प्राइस डाउनफॉल में चला जाता है, ब्रेकआउट फेलियर्स होते हैं। तो जो लोग कहते हैं ना ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन की ट्रैपिंग से कैसे बचें, तो एक बात समझ लीजिए, कभी भी कोई प्राइस निचले स्तर से चलकर डायरेक्टली एक रेजिस्टेंस एरिया को ब्रेक करे उस पर भरोसा मत कीजिएगा। कभी भी कोई प्राइस एक ऊपरी स्तर से गिरकर सीधा सपोर्ट एरिया को ब्रेक करे उस पर कभी बिलीव मत कीजिएगा। इस सपोर्ट एरिया पे तो बिलीव कर भी सकते हैं, रेजिस्टेंस एरिया पे कभी नहीं कर सकते हैं। सेलर जब सेलर प्राइस को बिकवाली करते हैं ना, वो किसी सपोर्ट को रिस्पेक्ट नहीं करते, काट सकते हैं, है ना। रिस्पेक्ट कर रहे हैं मतलब वहां से प्राइस दोबारा हायर साइड चलकर चला जाएगा। अगर डायरेक्टली ब्रेक कर रहा है तो एक बार वो एग्रेसिव है, काट भी देगा। इस पे तो बिलीव कर सकते हैं, रेजिस्टेंस पे कभी बिलीव नहीं करते। ध्यान रखिए, ब्रेकआउट फेलियर से बचने की सबसे सही बात जो मैं आपको बता रहा हूँ यही है। दूसरी बात, तो फिर क्या किया जा सकता है? तो फिर किया जा सकता है कंसोलिडेशन नियर बाई रेजिस्टेंस। जैसे अभी अगर आप बैंक निफ्टी में देखें तो एक ट्रेंड लाइन, अब इस सेशन को कल हम लोग कंटिन्यू करेंगे दोपहर के सेशन में, ठीक है। अभी जितना हो पा रहा है उतना हम लोग कवर अप कर रहे हैं। ये ये एक रेजिस्टेंस लाइन है, ठीक है। अब इस रेजिस्टेंस लाइन के पास प्राइस अगर आप गौर करें, इस तरीके से यहां से गिरा, नीचे आया, अब इसी रेजिस्टेंस लाइन के पास हम पहुंचे तो यहीं जाकर देखिए कंसोलिडेशन चल रहा है। अब अभी हम कह नहीं सकते कि ये ब्रेकआउट होगा कि नहीं होगा, लगर, लेकिन अगर इस प्राइस ने बावन आठ सौ के ऊपर क्लोजिंग देने की शुरुआत कर दी तो समझ लीजिएगा इस प्राइस का हायर साइड मोमेंटम कंफर्मेशन हो जाएगा। मैंने क्या कहा, हम वो ट्रेड करते हैं जो दिखता है। अभी हमको कंसोलिडेशन सिर्फ दिख रहा है, इसका कोई एक भी कंफर्मेशन नहीं है कि ये बायर्स ही हैं। यहाँ भी पाँच छः कैंडल कंसोलिडेशन हुई थी, लेकिन गैप अप से सारा खेल बिगाड़ दिया ना बायर्स ने। अब ये प्राइस कॉस्ट की ओपनिंग के साथ बावन आठ सौ ब्रेक करना चाहिए, थोड़े से गैप डाउन के साथ बावन आठ सौ ब्रेक करना चाहिए। गैप अप कर रहा है तो कम से कम एक पूरा सेशन इसका गुजर जाएगा यहाँ कंसोलिडेशन करते करते, या फिर गैप अप के बाद रिटेस्ट करे आज के जो कल की क्लोजिंग थी उस प्राइस को, फिर जाकर ब्रेक करे डे हाई, तब मोमेंटम मिलेगा, ठीक है। तो ये कंसोलिडेशन, अब इस कंसोलिडेशन पर कल हम लोग बात करेंगे। देखिए, जब तक ये बावन आठ सौ नहीं निकलता तब तक ये कंसोलिडेशन किसी काम का नहीं, और बावन आठ सौ निकलने से पहले पहले अगर एक क्या बावन हज़ार सौ, बावन हज़ार, बावन हज़ार के price, spot price bank Nifty बावन हज़ार ब्रेक कर दे या बावन हज़ार सौ, तो ये कंसोलिडेशन किसी काम का रह भी नहीं जाएगा, प्राइस डाउनफॉल में चला जाएगा, ठीक है। तो इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। हम लोगों ने रेजिस्टेंस थ्योरी के तीन चार पॉइंट्स को, की पॉइंट्स को क्लियर कर लिया कि रेजिस्टेंस बनता कौन से है, कैसे है, कौन सा रेजिस्टेंस वैलिड है, कब रेजिस्टेंस पर बिलीव करना है, कब फेक ब्रेकआउट से कैसे बचा जा सकता है। तो सारे पॉइंट्स को लगभग लगभग हम लोगों ने डिस्कस किया। कुछ एक पॉइंट रह गए, अब रेजिस्टेंस के पार्ट टू को कल हम लोग डिस्कस करेंगे। आज के लिए सेशन को यहीं तक हम लोग रखते हैं। अगर कोई भी डाउट रह गया हो तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप हमसे जुड़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपके पास टेलीग्राम और व्हाट्सएप कम्युनिटी का लिंक है। शुभ रात्रि, धन्यवाद।